नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Share Market Analysis में। गाइस, जैसा कि आप सभी ने थंबनेल पे पढ़ा कि कल एक शेयर पूरी Market को हिला देगा। देखिए, अब एक शेयर के बारे में बात हो रही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक है एंड आप सभी को शायद गैस कर लिया होगा आप सभी ने मैं किस स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूं। लेकिन अगर आप गैस नहीं कर पाए तो आपका मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा एंड ज्यादा दिमाग भी खर्च नहीं करवाऊंगा। स्टॉक का नाम है TCS, Tata Consultancy Services Limited. देखिए, ये स्टॉक अकेले Market में कुछ भी नहीं कर सकता, लेकिन इसके साथ जो इंपैक्ट आएगा, काफी लोग मुझे पता है दिमाग लड़ा रहे होंगे, पूरे IT की बात करेंगे एंड IT गिरेगा एंड Market गिरेगा। मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहूंगा, स्पेशल चीजें, एंड अगर आपके पास ए टू जेड कोई भी IT stocks है लार्ज कैप से, तो आपको ये वीडियो जरूर देख लेनी चाहिए। देखिए, टीसीएस के रिजल्ट्स जो थे वो काफी ज्यादा डिसअपॉइंटेड थे एंड काफी खराब आए, एंड उसके बाद कल के सेशन में हो सकता है टीसीएस पे कुछ ब्रोकरेज हाउसेस की तरफ से रिपोर्ट भी आए, कुछ नेगेटिव रिपोर्ट्स भी आ सकती हैं, या फिर कल नहीं तो परसों के सेशन में आ सकती हैं। कल के सेशन में स्टॉक में एक तो रिजल्ट्स इंपैक्ट दिखेगा एंड कहीं ना कहीं जो Market में भी वीकनेस या कंसोलिडेशन का मूड लग रहा है वो कल के सेशन में गहरा सकता है। अब आप एक चीज जरा ध्यान दीजिए, देखिए निफ्टी में टीसीएस का वेटेज जो है वो अराउंड 4.89% का है, तो अकेला टीसीएस ही 4.89% वेटेज रखता है निफ्टी में। अगर ये स्टॉक हैवी गिरावट दिखाता है तो निफ्टी को अपने दम पे अकेला नीचे खींच सकता है क्या? जी हाँ, बिल्कुल खींच सकता है, अगर सारे स्टॉक नेगेटिव या फिर फ्लैट टू पॉजिटिव भी रहे। एंड ये स्टॉक तो कल बड़ी मूव देने वाला है, लगभग 3 से 4% की, एंड मुझे लगता है कि नेगेटिव साइड पे ये मूव हो सकती है, एंड अगर ऐसा होता है तो कल के सेशन में बड़ी गिरावट आ सकती है। मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीजें बताना चाहूंगा। गाइस, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड गाइस, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही हो, समझ आ रही हो, तो प्लीज इसको लाइक भी कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। गाइस, सबसे पहले मैं आपको निफ्टी के वेटेज स्टॉक्स के बारे में बताना चाहूंगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज लगभग 12.94% वेटेज रखती है, सेकंड HDFC bank 8.55%। फिर हम लोग टीसीएस को इतना महत्व क्यों दे रहे हैं, कैसे बाजार को ये अकेला ही ला सकता है, क्योंकि इसका वेटेज तो 5% से भी नीचे है। रिलायंस एंड HDFC का वेटेज तो बहुत ही हैवी है। लेकिन अब आप अगर थर्ड नंबर पे आओगे ना तो आपको देखने को मिलेगा इन्फोसिस। इन्फोसिस का लगभग 0.73% का वेटेज है। अब मैं आपको बताऊं, सेकंड लार्जेस्ट आईटी कंपनी है इन्फोसिस एंड टीसीएस के रिजल्ट्स ने डिसअपॉइंट करा है। पूरे आईटी स्टॉक्स के लिए कहीं ना कहीं ये एक negative surprise and negative surprise तो नहीं कह सकते, मार्केट ऑलमोस्ट पहले से ही फ्लैट रिजल्ट्स का अनुमान लगा रहा था, लेकिन ये नेगेटिव हो गए हैं, तो रिएक्शन शार्प आ सकता है। अब टीसीएस को फॉलो करेगा इन्फोसिस एंड इन्फोसिस को बाकी IT companies like Wipro, HCL Tech, Tech Mahindra ये फॉलो कर सकती हैं। अब अगर टीसीएस मान लीजिए गिरता है तो इन्फोसिस भी गिर सकता है, लगभग उसका आधा। अब टीसीएस 4% गिर गया तो इन्फोसिस भी 2% गिर सकता है। ये मैं ऐसा सोच रहा हूं, ये फैक्ट नहीं है, बिल्कुल भी आप ये ना सोचें ऐसा होगा। मैं आपको एक मोटा मोटा राउंड फिगर में कहीं ना कहीं लेवल्स देने की कोशिश कर रहा हूं। अब आप एक चीज और नोटिस करना, अब टीसीएस एंड इन्फोसिस का वेटेज मिला के आपका ऑलमोस्ट अराउंड 13% का वेटेज हो जाता है। इनफैक्ट 13 और साढ़े, साढ़े बारह, साढ़े ट्वेल्व पॉइंट फाइव और साढ़े साढ़े तेरह परसेंट के करीब का वेटेज हो जाता है। अब मैं आता हूं सेक्टर वाइज वेटेज पे, तो फाइनेंशियल सर्विसेज लगभग 35.10% वेटेज रखती है निफ्टी में, लेकिन सेकंड नंबर पे आईटी ही आता है जो अराउंड 15.91% की वेटेज रखता है। अब ये एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, 16% वेटेज कहीं ना कहीं कल के सेशन में निफ्टी का वीकर साइड पे रह सकता है, जो मार्केट को ड्रैग कर सकता है। एंड मार्केट ड्रैग होगी तो ऑलरेडी सारे स्टॉक ऑलमोस्ट गिरने लगते हैं। तो अब आपको करना क्या चाहिए ऐसे में, मैंने आपको इंपॉर्टेंस समझाई टीसीएस एंड आईटी स्टॉक्स की। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस तो देखिए बैंकिंग एंड फाइनेंशियल्स की है, बट वेटेज के हिसाब से बैंकिंग फाइनेंशियल है, लेकिन कल के सेशन में बैंकिंग एंड फाइनेंशियल के लिए कोई भी खबर नहीं है, आईटी के लिए खबर है, तो ये हमारे लिए सबसे मेन हो जाती है। अब सवाल ये उठता है कि ये स्टॉक्स इतना गिरेंगे, उसके बाद हमें करना क्या चाहिए। देखिए टीसीएस जैसा लार्ज कैप स्टॉक कितना भी गिर जाए, मुझे लगता है वो आपके लिए लंबे समय में एक अपॉर्चुनिटी ही होगी, चाहे ब्रोकरेज हाउसेस नीचे के लक्ष्य दे दें या ऊपर के दे दें, लेकिन टीसीएस जैसा लीडर आपकी पोर्टफोलियो का एक हिस्सा होना चाहिए। एक कहीं ना कहीं सेफर साइड प्ले करते हैं आप टीसीएस में, 15 टू 20% के प्रॉफिट की कैगर से आप ग्रो कर सकते हैं आने वाले 5 साल में, 10 साल में। लेकिन शॉर्ट टर्म का व्यू है तो हाँ, एक क्वार्टर यानी 3 महीने हो सकता है टीसीएस के लिए थोड़ी भारी रहे, लेकिन यही बात खत्म नहीं होती। टीसीएस के रिजल्ट्स तो हम सभी ने देख लिए, लेकिन अब आने हैं 12 जुलाई को एचसीएल टेक्नोलॉजीज के रिजल्ट, यानी कि आज है 10, यानी ट्यूसडे को एचसीएल टेक भी अपने रिजल्ट्स पेश करेगा आफ्टर मार्केट, तो कहीं ना कहीं वो वेंसडे को आपको एक नया रिएक्शन दिखेगा। एंड फिर सबसे बड़े रिजल्ट्स आप कह सकते हैं 24 जुलाई को इन्फोसिस पेश करेगा, जहां से आईटी के लिए बिल्कुल रास्ता क्लियर हो जाएगा कि भाई हमें नीचे ही जाना है या हमें ऊपर जाना है। अगर इन्फोसिस और एचसीएल टेक के रिजल्ट्स ऊपर आए तो टीसीएस को भी ये लोग अपने साथ ऊपर खींच लेंगे, तो वहां आपको कोई डरने घबराने वाली बात नहीं है। मैं कह रहा हूं अगर सारा कुछ नेगेटिव रहता है तो भी आपको डरने घबराने वाली बात नहीं है, पैनिक सेलिंग बिल्कुल नहीं करनी है। ये स्टॉक्स बहुत अच्छे हैं, लंबे समय में आपको बढ़िया पैसा बना के देंगे, बट शॉर्ट टर्म में थोड़ी सी आपको प्रॉफिट बुकिंग नेगेटिविटी फैलती हुई एंड आती हुई दोनों ही दिख सकता है, तो आप उससे अपने आप को बचाएं। तो ये मेरी वीडियो होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.